अगर आपका आज बेहतर होगा तभी आप कल्पना कर सकते हैं कि आपका भविष्य स्वर्णिम होगा। नमस्कार, आप सभी का DD UTTARAKHAND में आपके साथ मैं हूँ शशांक भट्ट और लेकर हाजिर हूँ हमारा विशेष कार्यक्रम हेलो डॉक्टर। हेलो डॉक्टर कार्यक्रम में अलग-अलग विषयों पर हम लोग चर्चा करते हैं और आप तक वो बारीक जानकारियां पहुंचाते हैं कि कैसे आप स्वस्थ रह सकते हैं। और आज का जो विषय है हमारा वो है कुपोषण, और इस विषय पर विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर विशाल कौशिक जी, जो कि बाल रोग विशेषज्ञ हैं, साथ ही साथ इस वक्त कार्यरत हैं दून मेडिकल कॉलेज में। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका कार्यक्रम में।
धन्यवाद शशांक जी।
अ, डॉक्टर साहब, जिस तरीके से हम लोग आज चर्चा कर रहे हैं कुपोषण पर, तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों को विस्तार से बताएं आखिरकार कुपोषण होता क्या है।
देखिए, कुपोषण जिसको हम मैल न्यूट्रिशन कहते हैं, ये both under nutrition and over nutrition दोनों टर्म्स को कवर करता है। तो कुपोषण बेसिकली यही है कि हमारा खान पान में आ, कुछ अनियमितताएं हैं जिसकी वजह से हम लोग उसको कुपोषण लेवल करते हैं। अब कुपोषण को अगर समझना है तो हमें दोनों टर्म्स को समझना पड़ेगा, अंडर न्यूट्रिशन और ओवर न्यूट्रिशन। तो जिसको अंडर न्यूट्रिशन मैल न्यूट्रिशन भी कहते हैं, प्रोटीन एनर्जी मैल न्यूट्रिशन एक सिनोनिमस टर्म बन गया है। ओवर न्यूट्रिशन क्या है कि हम एक ही तरह का खाद्य पदार्थ बहुत ज़्यादा मात्रा में खा रहे हैं। उसमें कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, जिसमें हम लोग देखते हैं कि पिज़्ज़ा, बर्गर ये बच्चे आजकल खा रहे हैं, या फैट्स का बहुत ज़्यादा इंटेक है, तो उसमें आप देखते हैं कि बच्चा ओवरवेट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो वो भी एक खतरा होता है स्वास्थ्य के लिए। दूसरी चीज़ होती है अंडर न्यूट्रिशन। तो अंडर न्यूट्रिशन में आप देखेंगे कि बच्चा जो है वो उसका वेट, उसका हाइट, ये सारी चीज़ें और जो उसका पीयर एज ग्रुप है उससे कम है। लेकिन अब जैसे आप कहते हैं कि कुपोषण, कुपोषण एक सिनोनिमस टर्म बन गया है मैल न्यूट्रिशन के साथ ही। मैल न्यूट्रिशन मतलब प्रोटीन एनर्जी मैल न्यूट्रिशन, जिसमें हम लोग डेफिशिएंसी वाला पार्ट ज़्यादा कवर करते हैं।
प्रोटीन की बॉडी में कमी को कुपोषण कहते हैं मतलब?
हाँ, इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स सभी की कमी हो जाती है। बेसिकली इसमें बस खाना जो है वो पूरी तरह से पूरा नहीं होता बच्चे के लिए। जो एक बैलेंस डाइट होती है वो बच्चे को नहीं मिलती। तो अगर आप देखें न्यूट्रिशन के अगर तत्व में जाएं आप, मुख्यतः सात तरह के ही हम लोग जो कहते हैं जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं फूड में, carbohydrate, protein, fat, fibre, water, minerals and vitamins. तो इनमें से किसी की भी कमी हो सकती है जिसको हम कहते हैं कुपोषण।
शुरुआती लक्षण क्या कुछ होते हैं शरीर पर?
शुरुआती लक्षण यही मिलते हैं बच्चे के कि बच्चे का वज़न जो होता है वो कम होता है। जैसे माँ और बाप देख के बताते हैं, जो पिता होते हैं, माँ आते हैं हमारे पास मुख्यतः इसी कारण से आते हैं कि हमारा बच्चा ग्रो नहीं कर रहा है, हमारे बच्चे का जो वज़न है वो बहुत कम है, या फिर हमारे बच्चे की अगर वो थोड़ा बड़ा होता है कि हमारे बच्चे की हाइट बहुत कम है, तो आप इसको देखिए बच्चा हाइट में भी कम है, पढ़ाई में भी अच्छा नहीं है और लोगों से इंटरेक्ट नहीं करता है और बच्चों के साथ खेलता कूदता नहीं है, बहुत सारे चेंजेस भी होते हैं जो हम देखते हैं टॉप टू बॉटम। अगर हम कहें कि हेयर से लेकर टोज तक पूरे चेंजेस आ जाते हैं अगर कुपोषित होता है बच्चा। हेयर जो होते हैं मतलब ईजीली प्लकेबल होते हैं, लस्चरलेस होते हैं और आप स्किन में भी देखेंगे स्किन चेंजेस आते हैं, पिगमेंटेशन होते हैं, हाइपर पिगमेंटेशन हो जाता है, कहीं पे कुछ सफ़ेदी आ जाती है, कहीं पे कुछ ज़्यादा काला होता है, स्किन एकदम लस्चरलेस हो जाती है। और आप देखेंगे बच्चा जो होगा वो एपैथेटिक लुक देगा, खेलेगा कूदेगा नहीं, ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करेगा और लोगों के साथ एकदम गुमसुम सा रहेगा। और आप देखेंगे मतलब अगर आप देखें विटामिन एंड मिनरल्स की डेफिशिएंसी होंगी तो उसके जो मुंह के आसपास हैं वहाँ पे भी आपको डेफिशिएंसी सिम्टम्स दिखेंगे। तो ओवरऑल आप उसको देख के ही आप मतलब बता सकते हैं कि ये डेफिशिएंसी सिम्टम्स उसके अंदर क्रीप इन कर रहे हैं। तो बच्चा जो है वो कहीं ना कहीं उसको खाने का जो है उसका सोर्स वो बैलेंस नहीं है।
जी। सोर्स बैलेंस भी नहीं है। आ, किस एज ग्रुप में सबसे ज़्यादा देखा जाता है? और एक सवाल मेरा इससे जुड़ता हुआ ये भी है कि क्या किसी भी उम्र के व्यक्ति को कुपोषण हो सकता है?
देखिए, कुपोषण किसी भी व्यक्ति को हो सकता है, किसी भी उम्र वाले व्यक्ति को हो सकता है, लेकिन जो हमारा मेन टारगेट होता है वो होता है अंडर फाइव एज में, क्योंकि जो कुपोषण है जिसको मैल न्यूट्रिशन कहते हैं या जिसको अंडर न्यूट्रिशन कहें, ये एक मुख्य कारण होता है अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट का। तो अगर आप देखें कि थर्टी फाइव परसेंट जो कॉज है अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट का, जो पाँच साल से कम उम्र के बच्चों की जो मृत्यु का कारण है, उसमें कुपोषण मुख्य कारण है। तो ये पैंतीस परसेंट बच्चे जो हैं इनको हम कवर कर सकते हैं अगर हम कुपोषण को कवर करें तो।
इस बीमारी के कारण और कौन सी शारीरिक बीमारियों का सामना करना पड़ता है उस शरीर को, चाहे वो बच्चे हो, बड़े हो, कोई भी हो, तो वो मैं जानकारी चाहूँगा आपसे।
देखिए, कुपोषित बच्चा है तो आप ये देखिए कि उसके सारे जो भी अंग हैं वो एक तरह से जो भी आप देखिए कि उसके अगर हार्मोन्स हैं या उसके ऑर्गन सिस्टम्स हैं उसमें सब में कमी आनी शुरू हो जाती है। अब अगर आप देखें जैसे थाइमस है मेन, जिसमें हमारे टी लिम्फोसाइट्स जो रोगों से लड़ने की क्षमता होती है, तो कहते हैं थाइमस अगर सीवियर एक्यूट मैलन्यूट्रिशन में है तो इन्वोल्यूटेड हो जाता है, उसमें डिफ्रेंसिएशन कॉर्टेक्स मेडुला का नहीं हो पाता है। तो क्या है, रोगों से लड़ने की क्षमता हमारी कम हो जाती है। तो जो टी सेल्स होते हैं हमारे वो एक तरह से कम काम करते हैं, उनका मैचुरेशन नहीं हो पाता है।
जी।
तो आप देखिए कि रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो गई, अगर रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो गई तो आप इन्फेक्शन आपको जल्दी हो जाएगा। अब जैसे कोई कुपोषित बच्चा है तो उसको डायरिया होना एज़ कंपेयर टू नॉर्मल बच्चे के ज़्यादा संभावनाएँ होती हैं, निमोनिया उनको ज़्यादा हो जाता है, और तरह के इन्फेक्शन सारे स्किन से लेकर bodily infection, GIT infections, respiratory infections, हर तरह के इन्फेक्शंस के लिए वो ज़्यादा प्रोन हो जाता है। तो मतलब अगर कुपोषित बच्चा है तो एक तरह से आप ये समझ लीजिए कि वो ज़्यादा हर एक चीज़ के लिए प्रोन है।
गर्भवती महिला अगर पौष्टिक आहार नहीं लेती है तो क्या वहाँ पे भी चांसेस होते हैं कि जो बच्चा है, जो नवजात है, वो भी कुपोषित हो?
जी देखिए, क्या होता है, जो गर्भवती महिला होती है जैसे आ, कुछ ऐसे सोर्सेज होते हैं जैसे विटामिन डी को ही ले लेते हैं, विटामिन डी और फास्फोरस, इनका जो एक्रीशन होता है, जैसे अगर माँ ही डेफिशिएंट है तो बच्चे को उनका एक्रीशन नहीं हो पाता है, क्योंकि क्या होता है लेट ट्राइमेस्टर में ये कुछ ऐसे मतलब न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बच्चों में जाते हैं। तो अब समझिए कि अगर माँ में ही ये सारी चीज़ें नहीं हैं तो डेफिनेटली बच्चे में तो ये सारी चीज़ें कमी होना बिल्कुल लाजमी है। तो ये एक्रीशन नहीं हो पाता है, जैसे फास्फोरस हो गया, विटामिन डी हो गया, इवन आयरन।
जी। डायरिया और कुपोषण का मेल क्या है, ये आपसे समझना चाहेंगे।
देखिए, डायरिया और कुपोषण एक तरह की साइकिल है। तो इसमें क्या होता है, जैसे एक बच्चे को डायरिया है, उसको बार बार डायरिया हो रहा है, तो मैंने आपको पहले बताया था तीन कारण जो होते हैं, आप खा कम रहे हैं, एब्जॉर्प्शन कम हो रहा है और एक निकल ज़्यादा रहा है, है ना। तो डायरिया में क्या होता है, आपका जो भी है, जो तत्व हैं वो शरीर से आप लूज़ कर रहे हैं, एक तरह से लगातार लूज़ करते जा रहे हैं, तो बच्चा कुपोषित हो जाएगा। रिकरेंट डायरियाज अगर उसको हो रहे हैं तो कुपोषण हो जाएगा। कुपोषण होगा, उसकी वजह से बच्चा इन्फेक्शन के लिए और प्रोन हो जाएगा, तो उसको डायरिया हो सकता है। तो एक तरह का ये चक्र बन जाता है डायरिया और माल न्यूट्रिशन का।
ये जो सरकारें हैं अब काम कर रही हैं, हज़ार दिन को एक टारगेट किया गया है कि हज़ार दिन एक बच्चे को देने का कर्तव्य निभा रहे हैं और इस और आगे भी बढ़ा जा रहा है, बहुत से काम हो रहे हैं, अलग अलग संस्थाएँ इस पर काम कर रही हैं। ये जो हज़ार दिन का पूरा फॉर्मेट है, ये क्या कुछ है?
देखिए, हज़ार दिन जो शुरू के हज़ार दिन है वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि क्या होता है जो शुरुआती दौर होता है, जैसे शुरू के हज़ार दिन, दो साल मान लें हम लोग, वैसे हज़ार दिन दो साल सात महीने कुछ दिन बनते हैं, तो हम जो शुरू के दो साल होते हैं वहाँ पे ग्रोथ रेट जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। अगर सपोज़ करिए कि एक बच्चा है जो फॉल्टर कर जाता है उन हज़ार दिन में, तो आप ये समझ लीजिए कि उसकी ग्रोथ पूरी लाइफ टाइम के लिए हैम्पर हो जाती है। अगर हम शुरुआती हज़ार दिन पे न्यूट्रिशन के लिए फोकस करें तो आप देखिए कि उसका कल बहुत बेहतर बना सकते हैं आप। तो उस हज़ार दिन पे हम लोग इसलिए फोकस रखते हैं कि अगर डाइट ठीक है, न्यूट्रिशन ठीक है, उसका वेट ठीक है, उसकी ग्रोथ ठीक है, तो वो बच्चा आगे जाके एकदम नॉर्मल ज़िंदगी जिएगा।
जी, स्तनपान को लेकर जो बच्चे नहीं कर पाते हैं या फिर उस दौरान वो बीमार रहते हैं और माँ के संपर्क में नहीं आ पाते हैं और अमूमन इस तरह की कई केसेस देखने को मिले हैं, क्या उनमें ज़्यादा खतरा रहता है कुपोषित होने का?
जी। जो जैसे हम लोग कहते हैं, एक टर्म होता है एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग, तो हम लोग एडवोकेट करते हैं, जैसे हम लोग अपने जो पेशेंट्स आते हैं उनको भी हम बताते हैं, नवजात जो शिशु होते हैं उनकी माओ को हम लोग ये स्पेसिफिकली बताते हैं। अभी पीछे फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में भी हमने वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक मनाया था वहाँ पे दून अस्पताल में, तो वहाँ पे हमने महिलाओं को इसीलिए जागरूक किया था कि जो ब्रेस्ट फीडिंग है शुरू के छः महीने में वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आप ये समझ लीजिए एक तरह से जो माँ का दूध अमृत है, वो बहुत बहुत ज़रूरी है। शुरू के छः महीने में अगर बच्चे ने माँ का दूध नहीं लिया तो आप ये देखिए कि उसका पूरा जो आ, मतलब एक तरह से ग्रोथ है वो पटरी से उतर जाती है, क्योंकि माँ के दूध में बहुत सारे ऐसे तत्व होते हैं जो आपको और दूध में नहीं मिलेंगे। जो प्रोटीन है वो सही मात्रा में है, जो कैलोरीज है वो सही मात्रा में है, जो न्यूट्रिएंट्स होने होते हैं, जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं माँ के दूध में, वो सिर्फ आपको माँ के दूध में मिल सकते हैं। कुछ लोग आते हैं हमारे पास, गाय के दूध पे होता है बच्चा, गाय का दूध पिला रहे हैं।
जी।
गाय का दूध मतलब बच्चों के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि जो उसमें जो प्रोटीन होता है, प्रोटीन काफ़ी ज़्यादा होता है, लेकिन वो ऐसा प्रोटीन है, जैसे प्रोटीन की बात कर लेते हैं कि जो माँ के दूध में प्रोटीन होता है वो basically that is whey protein, और जो गाय के दूध में प्रोटीन होता है that is casein based. तो केसीन जो वाला प्रोटीन होता है उसको बच्चा हज़म ही नहीं कर पाता। तो अगर प्रोटीन आप दे भी रहे हैं और वो अगर हज़म नहीं कर पा रहा है तो कोई फ़ायदा नहीं है उसके लिए। तो माँ का दूध इसीलिए सर्वोत्तम है, क्योंकि उसको बच्चा अच्छे से पचा सकता है, वो पूरा अपने में कंप्लीट है और आपको आगे जाके वो कुपोषण से डेफिनेटली बचाता है।
हर एक तबके के, हर एक उम्र के व्यक्ति को कैसे वो बचे कुपोषण से, इसको लेकर क्या कुछ राय देंगे आप?
देखिए, वैसे तो हर किसी को हो सकता है, लेकिन हमारा फोकस मेनली जो होता है वो अंडर फाइव एज में होता है, क्योंकि वही जो होती है सबसे इंपॉर्टेंट एज ग्रुप होता है और उसकी प्रोडक्टिविटी आगे जाके काउंट करती है बहुत ज़्यादा। और तबके के लोगों के लिए यही है कि अपना जो डाइट रखें वो बहुत बैलेंस रखें।
जी।
और जैसे अभी इस समय जैसे और बच्चों को होता है, ऊपर वाले तबके वाले जो बच्चे होते हैं उनमें ओवर न्यूट्रिशन ज़्यादा होता है, तो वो एक ही तरह का खाद्य पदार्थ खाते रहते हैं, pizza, burger and all kinds of जो ऑयली फूड्स होता है वो खाने में लगे होते हैं। तो हमेशा अपने हमें जो डाइट रखती है उसको बैलेंस रखना है, उसमें सही मात्रा में प्रोटीन हो, सही मात्रा में कार्बोहाइड्रेट हो, फैट्स भी ज़रूर लें, बहुत ज़रूरी है फैट का इंटेक भी, और इट शुड बी मतलब एक तरह से संपूर्ण जो आहार होता है वैसा होना चाहिए। आप सब्जियां भी खाएं, आप दाल भी खाएं, तो चावल भी खाएं, आप रोटी भी खाएं, सैलड्स भी खाएं, सब कुछ खाएं।
संपूर्ण आहार का आप जिक्र कर रहे थे, हर तबके के व्यक्ति के लिए ये कहीं ना कहीं असंभव सा भी नज़र आ जाता है।
ये असंभव होता है, लेकिन
और अगर दाल चावल हम आप जिसका जिक्र कर रहे थे बार बार, और, और जो अभी क्या युवा पीढ़ी है वो कहीं ना कहीं पिज़्ज़ा बर्गर जिसका आपने जिक्र भी किया उस और ज़्यादा है, तो कैसे बचें इन सब चीज़ों से और बैलेंस डाइट का जो प्रारूप है सुबह से लेकर शाम तक का वो कैसे बरकरार रखें?
इन चीज़ नहीं, आप जैसे आप कह रहे थे कि हर किसी के लिए संभव नहीं हो पाता, लेकिन मैं जो अब देख रहा हूँ जो मैल न्यूट्रिशन वो उन तबकों में भी अभी ज़्यादा है जो लोग अफोर्ड भी कर सकते हैं। उनमें बस बेसिक कमी जो है वो जागरूकता की है, उनको पता ही नहीं होता करना क्या है, क्या खाना है। बच्चों ने जिद करी, माँ बाप ने ला के दे दिया, लेकिन हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि हम लोग अपने बच्चे का नुकसान कर रहे हैं। तो मैल न्यूट्रिशन ऐसा नहीं है कि सिर्फ बहुत है, कॉमनली है लोअर तबकों में भी, लेकिन जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, जिनके पास इतनी कैपेसिटी है कि वो ख़रीद भी सकते हैं, ये वो भी नहीं कर रहे हैं।
जी। मतलब उस क्लास में भी देखा गया
उस क्लास में भी है अभी, मतलब आप देखेंगे कि मतलब लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास वाले लोग हैं अभी भी आते हैं एनीमिया के साथ, severe iron deficiency anaemia land करते हैं हेमोग्लोबिन दो तीन के साथ, और उनको पता ही नहीं चलता कि मतलब उनका बच्चा कुपोषित है। और इतना कुपोषण, इतना सीवियर आयरन डेफिशिएंसी, जागरूकता की कमी बेसिकली।
जागरूकता की कमी भी।
बच्चों ने ज़िद करी, बस उसको दूध पे ही रखा हुआ है, दूध पिलाए जा रहे हैं सिर्फ दूध।
जी।
अब जैसे छः महीने तक माँ का दूध पिलाना है, छः महीने के बाद कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग स्टार्ट करनी है। आधे लोगों को ये नहीं पता होना होता कि दूध के अलावा आपको जो ऊपर से पूरक आहार देना है, वो कब देना शुरू करना है। तो छः माह का जैसे ही बच्चा हो उसको शुरू कर देना होता है। हमारे पास बच्चे आते हैं एक एक साल के हो जाते हैं, पेरेंट्स भी एजुकेटेड हैं लेकिन सिर्फ दूध पे ही हैं और कुछ ले ही नहीं रहे हैं, कोई और चीज़ मतलब सीरियल बेस्ड डाइट जो है हम लोग वो बिल्कुल इंट्रोड्यूस ही नहीं हुई हुई है, वो बच्चे फिर कुपोषण में लैंड कर जाते हैं।
ये नहीं कह सकते कि एक ही तबके के या फिर गरीब तबके, निर्धन तबके के जो लोग हैं वही बच्चे इससे ज़्यादा है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। निर्धन तबकों में ज़्यादा है, लेकिन अब ये चीज़ मतलब मिडिल क्लास फैमिली में भी है, में भी है।
हम्म। और सबसे बड़ा कारक अज्ञानता है।
अज्ञानता मतलब
और एक सवाल इसी से जुड़ा हुआ है, साफ सफाई को कितना महत्वपूर्ण मानते हैं आप इसमें?
साफ़ सफाई बहुत महत्वपूर्ण है। आप मतलब अगर साफ़ सफाई बना के रखेंगे तो आप सारी जितनी भी ये डिजीज़ है, जैसे अब सपोज़ करिए इन्वेजिव डायरिया है, एक छोटा सा आप चीज़ अगर कर लें, फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग कर लें, अपने हाथ सही तरीके से धोएँ, साबुन से धोएँ, तो आप बहुत सारे जो इन्फेक्शंस हैं उससे बच सकते हैं। अब वही वाली बात है, अगर आप आपको रिकरेंट इन्फेक्शंस हो रहे हैं तो आप मतलब एक तरह से लैंड कर जाएँगे कुपोषण में। तो अपने इन्फेक्शंस जो हैं उनको आप रोक सकते हैं साफ़ सफाई से, फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग, अपने आसपास सफाई बना के रखिए, बहुत ज़रूरी है साफ़ सफाई,
राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, इस और कार्य कर रही है। आप भी अलग अलग कैंप्स में जाते रहे हैं, लोगों को शिक्षित करते आए हैं। आम लोगों की सहभागिता आप कितनी मानते हैं इस पूरी जंग में?
बहुत ज़रूरी। बेसिकली लोगों को ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बैलेंस डाइट क्या है, अपने बच्चे को आपको क्या खिलाना है, कब खिलाना है, कैसे खिलाना है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। अब जैसे हमारे पास ही होते हैं, कब तक उसको माँ का दूध पिलाना है, माँ के दूध के अलावा कुछ दे सकते हैं या नहीं दे सकते, कब उसको माँ के दूध के अलावा और पूरक आहार शुरू करना है, कब तक बच्चे को पूरक आहार पे पूरी तरीके से ले आना है, ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोगों को मतलब समय समय पे जागरूक करते रहते हैं। लेकिन अभी भी मैं समझता हूँ कि थोड़ी इस मामले में जागरूकता की कमी है कि एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कब करना है, कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग कब करना है, कब बच्चे को बिल्कुल एकदम आपको पूरी तरह से मतलब मतलब फीड्स पे इस्टेब्लिश कर देना है, तो इसमें थोड़ी सी अभी भी मेरे को लगता है कमी है।
कुल मिलाकर अगर आपकी बातों का निष्कर्ष निकाला जाए तो इसमें माँ की भूमिका बहुत बड़ी है।
बहुत बहुत ज़रूरी माँ की भूमिका, साथ में परिवार की भूमिका।
परिवार की।
अगर आप देखें, जैसे हम लोग कहते हैं कि मैल न्यूट्रिशन के कॉज क्या होते हैं, तो इमीडिएट कॉजेज़ होते हैं।
जी।
इमीडिएट कॉजेज़ में जैसे आप कहें कि इन्फेक्शन हो गया, कि जैसे रिकरेंट डायरिया हो रहा है, डायरिया के बाद वो लैंड कर गया कुपोषण में, तो इन्फेक्शन हो गया, निमोनिया, डायरिया, तो ये कॉज कर सकते हैं। एक अंडरलाइंग कॉजेज़ होते हैं जिसमें आप देखें तो ये फूड, न्यूट्रिशन, ये सारी चीज़ें होते हैं कि आपका किस तरह से आ रहा है। और एक होता है बेसिक कॉज। जो बेसिक कॉज होता है वो होता है आपकी कम्युनिटी का कैसा है, मतलब आपकी सोशो इकोनॉमिक स्टेटस कैसा है, दूसरा आपकी कल्चरल प्रैक्टिसेस कैसी हैं। अब जैसे बहुत सारे कल्चर्स में होता है कि नहीं, माँ का दूध नहीं देना है शुरुआती दौर में, जो कोलोस्ट्रम होता है, जो गाढ़ा दूध, पीला दूध आता है शुरू का, उसको बहुत से लोग अवॉइड करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं ये ख़राब होता है, शुरू के दो दिन में जो माँ का गाढ़ा पीला दूध होता है उसको देते नहीं, वंचित रखते हैं अपने बच्चे को, तो वो बहुत ज़रूरी है। तो ये मतलब कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं जिससे हमें थोड़ा सा दूर होना चाहिए, सही चीज़ को अपनाना चाहिए और जागरूक होना चाहिए बेसिकली इस चीज़ के लिए।
क्या कुपोषण से दिव्यांगता भी बच्चे के भीतर देखी गई है? ऐसे कोई केसेस सामने आए हों?
नहीं, एक्चुअली दिव्यांगता अगर होती है तो उसके साथ कुपोषित हो जाता है बच्चा, क्योंकि वो स्पेशल चाइल्ड होते हैं, उनके थोड़े से न्यूट्रिशन जो होता है वो हमेशा मतलब फॉल्टर कर ही जाता है। जैसे सपोज़ करिए कि एक छोटा बच्चा है, वो सेरेब्रल पाल्सी के साथ आ रहा है, किसी और दिव्यांगता के साथ आ रहा है, तो उस पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता। फिर बच्चा भी ये होता है कि वो ज़्यादा खुद से नहीं ले पाता। अगर आप बहुत ही ज़्यादा फोकस करते हैं उस बच्चे के ऊपर, या माँ चौबीस घंटे उसी पे लगी रहती है, जो कि आजकल के सिनेरियो में बहुत पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो तो आप उसका न्यूट्रिशनल स्टेटस पूरा कवर कर सकते हैं, बिकॉज वो स्पेशल चाइल्ड होते हैं, उनकी नीड्स थोड़ी स्पेशल होती हैं, तो उनके साथ थोड़ा एसोसिएटेड ज़्यादा होता है ये, क्योंकि नीड ज़्यादा है, वो अपना खुद से नहीं कर पाते हैं, माँ बाप टाइम नहीं दे पाते हैं, तो उनमें थोड़ा ज़्यादा देखा जाता
जी। मानसिक और शारीरिक क्या दोनों क्षति होती है जो कुपोषित से है बच्चा या फिर व्यक्ति?
है। बिल्कुल। मानसिक, शारीरिक हर तरह की क्षति, इवन मैं आपको बताया ना, हेड से लेकर टो तक सारे चेंजेस आते हैं बॉडी में, बालों से लेकर नाखून से लेकर हर तरह के चेंजेस आते हैं। आप देखिएगा कि जो डेवलपमेंट है उसका वो पूरी तरह से फॉल्टर करता है। आप कुपोषित बच्चे को अगर देखेंगे वो बिल्कुल एपैथेटिक होगा, आपसे ना ज़्यादा बातचीत करेगा, हंसेगा नहीं, खेलेगा नहीं, बोलेगा नहीं, और एकदम अलग ही पड़ा रहेगा बिल्कुल एकदम।
आप जिक्र कर रहे थे कि खाने में कहीं ना कहीं प्रोटीन की जो कमी है वो सबसे बड़ा कारक भी है अब के जो मामले आए हैं। पहाड़ों की अगर बात करें, यहाँ के व्यंजनों की बात करें या फिर यहाँ के खाने की बात करें, जो मूल व्यंजन रहे हैं यहाँ के दाल चावल, तो क्या उसको अपने रूटीन डाइट में सम्मिलित करने से हम कुपोषण से बच सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, जो दालें होती हैं वो प्रोटीन का अच्छा सोर्स होती हैं, स्पेशली अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपके पास सोर्सेज जो प्रोटीन के बचते हैं वो बहुत लिमिटेड होते हैं। तो आप अंडा नहीं खाते, मीट नहीं खाते, तो दालें हैं एक अच्छा सोर्स है। लेकिन आप ये कहते हैं ना कि अगर आप चावल खा रहे हैं, सिर्फ चावल ही चावल खा रहे हैं, तो कुछ इसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं जो चावल में नहीं होते हैं। सिर्फ अगर आप चावल ही खा रहे हैं, वो दाल में होते हैं, कुछ दाल में होते हैं जो चावल में नहीं होते। तो आप अगर इन दोनों को सम्मिलित कर लें, दाल और चावल को एक साथ अगर मिला के खाएं, तो आप एक तरह से वो पूरी जो इसेंशियल अमीनो एसिड्स की कमी है वो आप पूरी कर सकते हैं।
कोदे का भी जिक्र होता है पहाड़ों में और बहुत प्रोटीन उसमें रहा है, तो उसको रूटीन लाइफ में कैसे लाया जाए?
बहुत बहुत अच्छी चीज़ है। बिल्कुल, आप देखिए सारी चीज़ें हैं, जैसे भी आप आपका जो खान पान है बेसिक, वो एक डाइवर्सिटी की तरफ होना चाहिए। एक तरह का अगर आप खाना हर रोज़ खाते रहेंगे कि नहीं वही आलू की सब्ज़ी खाई, वही रोटी खाई, तो उससे आपका काम नहीं बनेगा। आपको अपने मतलब जो हैबिट है, डाइटरी हैबिट, उसको थोड़ा सा डाइवर्स करना पड़ेगा। कभी हरी सब्जियां भी खाई, प्रोटीन वाली चीज़ें भी खाई, फिर आपने मतलब ये चावल भी खाए, रोटी भी खाई, और जैसे बाजरा वगैरह होता है, इन सब चीज़ों को भी खाया, तो ये भी अच्छी चीज़ें हैं। कोर्स थोड़े से न्यूट्रिएंट्स भी लेने चाहिए।
क्या यूँ माना जाए कि इसके लिए भी अब माँ को ट्रेनिंग लेनी होगी कि हाँ आपको पोषण जो है, एक बैलेंस डाइट जो घर के किचन में आप मेंटेन कर सकते हैं बहुत आसानी से, तो उसको लेकर कहीं ना कहीं सजग होना होगा।
जी। हाँ, बेसिकली उनको जागरूक करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
अ, होता सब कुछ है घर में, लेकिन जागरूकता की कमी है, माँ को पता ही नहीं होता। अब वो बेचारी बच्चे को सिर्फ बॉटल से वो दूध ही पिलाई जा रही है, उसका मतलब उसको ये लगता है कि मेरा बच्चा बस दूध पी ले तो काम हो गया। दो साल के बच्चे भी जाते हैं, वो बस दूध पे ही, बेसिकली दूध पे ही लगे हुए हैं, बस दूध ही दूध पिए जा रहे हैं, तो उनका काम नहीं बनता उससे। अगर आप उनको सीरियल बेस्ड डाइट नहीं दे रहे तो आप उनका एक तरह से नुकसान कर रहे हैं।
हेल्दी डाइट का आपने बार बार जिक्र किया और मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों तक ये संदेश भी पहुंच रहा होगा कि हमें डाइट मेंटेन करनी चाहिए। अगर सुबह के वक्त देखें तो क्या बच्चे को पूरे दिन भर में जो दूध का आप बार बार जिक्र कर रहे थे, क्या उस डाइट से हटाना होगा और अन्य जो चीज़ें हैं उसमें लाना होगा? और दूध की जो सीमित करने की जो क्षमता है और यूँ कहें कि उसको लेकर लोगों के दिमाग में बहुत चीज़ें रहती हैं कि नहीं दूध है तो बहुत बेहतर भी है, तो उस विकल्प को थोड़ा कम करना होगा मतलब।
दूध पे दूध पे हमें अपनी निर्भरता थोड़ी हटानी होगी।
हम्म।
दूध सुबह शाम भी लेंगे काम चल जाएगा, लेकिन अगर अनाज नहीं लेंगे तो काम नहीं चलेगा।
हम्म।
बस ये बेसिक हमें समझना पड़ेगा। अब जैसे दो साल वाले बच्चे आते हैं हमारे पास, वो सिर्फ पीने पीने में होते हैं, तो हम लोग उनको कहते हैं कि आप पिलाइए कम खिलाइए ज़्यादा।
जी।
मतलब आप सिर्फ ये समझ लीजिए कि आप अगर अपने बच्चे को खिलाएंगे तो उसका ज़्यादा भला है। पिलाइए कम खिलाइए ज़्यादा। पानी खिलाए पिलाइए, ऐसा भी नहीं कि पानी भी रोक दिया आपने, सब कुछ रोक दिया, पिलाइए थोड़ा कम और खिलाइए ज़्यादा। तो इससे अगर आप आपको एक बेसिक आप ये उनको एक तरह से एक मूल मंत्र दे देते हैं कि खिलाने पे ज़्यादा जोर रखना है, तो फिर वो आ जाते हैं पटरी पे। तो उसमें सारी चीज़ें खिलानी होती है बच्चों को।
पोषण माह जैसे जो आयोजन है, इसको आप कितना महत्वपूर्ण मानते हैं इस तरह की जंग में जो कि हम कुपोषण के खिलाफ लड़ रहे हैं?
देखिए, पोषण माह इसीलिए मनाया जा रहा है ताकि हम जागरूकता फैला सकें। कमी बेसिकली जागरूकता की है। हम लोग इतना मतलब सब मंच पे जाके बता रहे होते हैं, लेकिन फिर भी अभी भी कुछ लोग हैं जिन तक ये संदेश नहीं पहुंच पाता है। तो मैं चाहता हूँ इस माध्यम से, आपके माध्यम से भी मैं चाहता हूँ कि उन लोगों तक ये संदेश पहुँचे कि पोषण बहुत ज़रूरी है। आप अगर अपना शुरू के थाउजेंड डेज़ जो आपने अभी जिक्र करा, थाउजेंड डेज़ में अगर आप पोषण अपना ठीक रखते हैं तो आप देखिएगा कि आपकी जो प्रोडक्टिविटी है आगे जाके लाइफ में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। एक कॉपनहेगन थ्योरी है कि अगर आप एक रुपया अभी लगाते हैं तो आप समझ लीजिए कि सात रुपये आपने आगे के लिए, फ्यूचर के लिए आपने एक तरह से इन्वेस्ट कर दिए।
इस मंच से माताओं को क्या संदेश देना चाहेंगे, उन गृहिणियों को क्या संदेश देना चाहेंगे जो कि अब बैलेंस डाइट के स्वरूप को समझें?
देखिए, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि अपनी जो खाना की जो हैबिट है उसमें डाइवर्सिटी लाइए। मतलब एक तरह का खाना नहीं खाइए, प्लस जंक फूड से बचिए और एक बैलेंस डाइट जो कि हम कहते हैं ना, दाल चावल सब्ज़ी रोटी, हरी सब्जियां भी खाइए, सारे फल भी खाइए, दाल चावल, दूध पे ज़्यादा निर्भरता न न रखिए। सुबह और शाम अगर आप दूध भी लेंगे तो उससे भी चल जाएगा, लेकिन अपनी जो डाइट है उसको बैलेंस रखिए।
बिल्कुल छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं जो आप समझ सकते हैं आम बोलचाल भाषा में, या फिर आप नज़र से भी भांप सकते हैं कि बच्चा कुपोषित है कि नहीं, बस समझने का फेर है।
बस समझने की बात है। आप देख रहे हैं कि आपका बच्चा जो है उसका वज़न नहीं बढ़ रहा है, आप देख रहे हैं उसकी हाइट नहीं बढ़ रही है, कारण बहुत सारे हो सकते हैं। आप आइए हमारे पास, हम लोग आपकी बिल्कुल मदद करेंगे। और ये सारी चीज़ें अगर शुरुआती दौर में अगर पकड़ी जाती हैं, अब जैसे आंगनवाड़ियों का बहुत अच्छा रोल है इसमें कि आंगनवाड़ियों पे जो बच्चे जाते हैं उनका वज़न होता है, और आप उनका एक चार्ट बनता है। तो आप देखते हैं कि अगर उस चार्ट में बच्चा नीचे आ रहा है या फॉल्टर कर रहा है, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि अगर उसने टू स्टैंडर्ड डिविएशन क्रॉस कर लिए या less than minus three standard deviation तक है, तो उसको तुरंत हमारे पास भेजिए, है ना।
बिल्कुल।
आंगनवाड़ी जो आशा वर्कर्स हैं वो तो खैर इसमें काम में लगे हुए ही हैं, लेकिन ये भी है कि वो बच्चा आंगनबाड़ी तक जाना भी चाहिए या आंगनबाड़ी वर्कर्स जो हैं उनका आपके साथ एसोसिएशन भी होना चाहिए, तो वहाँ से वो बच्चे जल्दी पकड़े जाते हैं और जहाँ एक बार ये चीज़ जल्दी पकड़ में आ गई तो इसका निदान भी जल्दी हो सकता है।
हम्म। जी। छोटी छोटी चीज़ें समझने का फेर है।
छोटी छोटी।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमारे साथ कार्यक्रम में मौजूद रहे और डॉक्टर साहब ने जिस तरीके से बताया कि आप बहुत ही छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें। अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा कुपोषित है या फिर आपके आसपास भी कोई व्यक्ति या फिर कोई बच्चा या वो निर्धन परिवार से हो, आपको लगता है कि कुपोषित है, तो आप सरकारी अस्पताल का रुख कर सकते हैं और उस बच्चे को लेकर आप इतने सजग रहिए क्योंकि वो देश का भविष्य है जिसका हम बार बार जिक्र कर रहे हैं। जिस तरीके से डॉक्टर साहब ने बताया था कि एक रुपया आज इन्वेस्ट करेंगे तो कल आपको सात रुपए मिलेंगे, तो वही है कि आप देश को मजबूत बनाने के लिए अपनी सहभागिता जरूर निभाएं। और इस कार्यक्रम से जुड़े अगर आपके कोई भी सुझाव हों तो आप हमको ईमेल कर सकते हैं D D hello doctor at the rate Gmail dot com पर, और आपके सुझाव पर हम मंथन करेंगे, साथ ही साथ आप तक बेहतर जानकारी पहुंचाएंगे। हमारे साथ आज फिलहाल इतना ही, बने रहें DD UTTARAKHAND के साथ। नमस्कार।